Hello everyone, welcome to my channel spicy Aroma. तो ये है मेरा कुकिंग चैनल और मैं हूँ सुधा तिवारी। आज जो शेयर कर रही हूँ वो है breakfast recipe और बहुत हेल्दी है। तो अगर आप ब्रेकफास्ट में ब्रेड खाना पसंद करते हैं तो कुछ नए वेरिएशन के साथ इसे मैं शेयर करने जा रही हूँ। तो ये है दही के साथ, यानी कि कर्ड सैंडविच। दही के साथ इसकी जो फिलिंग होगी तो दही वाली sandwich recipe है। इसमें आप अपने मनपसंद के हिसाब से बहुत सारी या थोड़ी बहुत सब्जियां ऐड करके इस sandwich recipe को तैयार कर सकते हैं। तो योगर्ट, कर्ड, दही वाली किसी भी तरह का नाम देके आप इस sandwich recipe को बना सकते हैं। तो ये है, तो आप इसे किसी भी तरह का नाम दे सकते हैं, लेकिन मेन है इसमें मैंने थोड़ी सी paneer भी ऐड की है जो इसके स्वाद को और भी एनहेंस करती है। तो दही वाली sandwich recipe बनाना शुरू करते हैं, तो चलिए शुरू करें।
तो यहाँ पर योगर्ट की sandwich recipe बनाने के लिए आपको लेना है हंग कर्ड, यानी कि बिल्कुल सूखी दही लेनी है। तो आप दही को एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर लें और उसका पानी निकाल दें। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अच्छे से पानी नीचे निकल चुका है, दही बिल्कुल भी बाहर नहीं आई है। तो आप दो घंटे के लिए फ्रिज में इसे छोड़ देंगे इस तरह से, तो आपको पूरा हंग कर्ड तैयार मिल जाएगा। और पानी आप इसे फेंकें ना, इसे आप छाछ बनाने में या कोई भी रेसिपी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो दो से तीन पेयर सैंडविच बनाने के लिए आप हाफ़ कप ले लें हंग कर्ड। तो मैंने यहाँ पे इसका हाफ़ ले लिया है, थोड़ा वन थर्ड पार्ट लिया है, यानी हाफ़ कप के बराबर। और इसमें आप अपने मनपसंद के हिसाब से सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। तो ये ले लिया है मैंने हंग कर्ड और इसमें डालेंगे कुछ कटी हुई सब्जियाँ। तो सबसे पहले paneer डाल देते हैं। सौ ग्राम paneer लिया है इसमें मैंने। आप इतने इतने हंग कर्ड और paneer के साथ दो से तीन लोगों के लिए sandwich recipe बना सकते हैं। तो paneer को बिल्कुल बारीक कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे और इसके बाद इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। तो बिल्कुल फाइनली चॉप करें सब्जियों को इसमें डालने के लिए। तो सबसे पहले आप इसमें प्याज, शिमला मिर्च और गाजर को बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया है। कुछ धनिया पत्ते फ्रेश ले लें, उसे फाइनली चॉप कर लें। आ, मैंने इसे मैनुअल चॉपर में सारी सब्जियों को चॉप किया है। शिमला मिर्च को मैंने चाकू से बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया था। तो सबसे पहले ऐड किया है फ्रेश कोरिएंडर लीव्स दो से तीन बड़े चम्मच, और यहाँ पे बिल्कुल बारीक कटी हुई गाजर, बिल्कुल बारीक ही काटना है इस sandwich recipe के लिए, और तीन से चार बड़े चम्मच इसमें डाल दें। शिमला मिर्च एक बिल्कुल छोटा सा लिया था, उसका हाफ ले लिया था और इसे इस तरह से चाकू से बारीक काट लिया है। और प्याज को मैनुअल चॉपर में बिल्कुल बारीक मैंने चॉप कर लिया है। बिल्कुल छोटी वाली प्याज डालें आप इसमें। यहाँ पे काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, जो फ्रेश क्रश्ड काली मिर्च पाउडर है। तो वन टीस्पून या हाफ टी स्पून आप इसमें डाल सकते हैं, कितना स्पाइसी खाते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हम इसमें चीज़ भी डाल रहे हैं, प्रोसेस्ड चीज़, जिसमें थोड़ा सा नमक होता है ऑलरेडी, तो उस हिसाब से आपको नमक एडजस्ट करना है। सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लें।
तो यहाँ पे अभी मैंने कद्दूकस कर लिया है प्रोसेस चीज़ को, जो चार से पाँच टेबल स्पून आप ले सकते हैं, और इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर सैंडविच की जो फिलिंग है वो पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा मेल्टेड आप बटर ले लें और यहाँ पे चार पीस ब्रेड के साथ सैंडविच मैं दिखा रही हूँ, जो दो पेयर बनेगा। तो जो बटर को अप्लाई करना है ब्रेड के ऊपर, सॉफ्ट वाला वाइट ब्रेड लिया है मैंने, जिसके किनारे के जो क्रस्ट होता है वो नहीं है। अगर आप क्रस्ट वाला ब्रेड लें तो वो भी चलेगा। एक साइड अप्लाई करना है बटर को ब्रेड के एक साइड, और जो बिना जिस साइड हमने बटर अप्लाई नहीं किया है उस साइड हमें फिलिंग को सेट करना है। तो यहाँ पर आप मैंने दो से तीन या चार चम्मच मैंने भर के स्टफिंग को अच्छे से सेट कर दिया है। इतने स्टफिंग के साथ आप चार पेयर आराम से बना सकते हैं अच्छे से इसकी थिक कोटिंग के साथ। तो ज़्यादा थिक कोटिंग रखें तो इसका अच्छा सा टेस्ट आएगा, अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ऐसे ही मैंने सारे स्टफिंग को दोनों ब्रेड के साथ लगा लिया है और मैं इसे गैस पर तवे पे सेकने जा रही हूँ। आप इसे जो सैंडविच मेकर आता है उसमें भी कर सकते हैं, जो सैंडविच ग्रिल मेकर आता है उसमें भी आप इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। मैंने इसे गैस पे तवे पे किया है। तो गैस पे कोई भी आप तवा रख लें, चाहे तो हल्का तवे को ग्रीस कर लें, नहीं तो हमने ब्रेड पे बटर तो लगाया ही है, तो जो बटर वाला साइड है वो तवे पे रखेंगे, मीडियम फ्लेम रखेंगे तब गैस को, और इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करते हुए दोनों साइड अच्छा सा गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो एक साइड सेकने के लिए मुश्किल से एक मिनट लगता है। आप हल्का डार्क ब्राउन भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे हल्का ठीक ठाक जो एक अच्छा सा कलर होता है ब्राउन का वो लिया है। तो आप थोड़ा सा डार्क करना चाहें तो ज़्यादा वो क्रिस्पी लगेगा। तो ये कलर बहुत परफेक्ट है, ये क्रिस्पीनेस इसका बहुत परफेक्ट है। तो यहाँ पे इसी तरह से मैंने दोनों ब्रेड को सेक लिया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको कट करके दिखा रही हूँ। ऊपर की लेयर अच्छे से क्रिस्पी है जो खाने में बिल्कुल मज़ेदार होगी, और जो अंदर का स्टफिंग है वो बहुत ही सॉफ्ट और क्रीमी है, जो इसके स्वाद को बहुत ही इन्हेंस करता है और साथ के साथ ये बहुत हेल्दी भी है। तो आप देख सकते हैं अंदर का टेक्सचर भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो आप भी बनाइए इस sandwich recipe को, योगर्ट sandwich recipe को, और आपकी sandwich recipe कैसी बनी कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। तो आगे बहुत सारी नई रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye.